आज गोवा में सीएम पद की शपथ को लेकर सस्पेंस, Parrikar को सीएम बनाने के लिए तैयार बीजेपी, कांग्रेस कर रही है कड़ा विरोध। Parrikar ने रक्षा मंत्री के पद से दिया इस्तीफा, चौथी बार गोवा के मुख्यमंत्री बनने का मौका जेटली को सौंपा गया रक्षा मंत्रालय का जिम्मा। आज शाम पांच बजे शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन, Parrikar को बीस मार्च तक सदन में साबित करना होगा बहुमत। Parrikar को सरकार बनाने का न्यौता देने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंची कांग्रेस, आज है सुनवाई। कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने कहा, दूसरे नंबर पर रहने वाली पार्टी को सरकार बनाने का अधिकार नहीं। Manipur में बीजेपी विधायक दल ने बीरेन्द्र सिंह को चुना अपना नेता, राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला से मिलकर पेश किया सरकार बनाने का दावा। साठ विधायक दल के नेता चुने गए बीरेन्द्र सिंह ने कहा, हमारे पास बहुमत का आंकड़ा, एन पी एफ ने बिना शर्त समर्थन दिया। लंबे सियासी ड्रामे के बाद इबोबी सिंह ने सीएम पद से दिया इस्तीफा, अट्ठाईस सीटें जीतने के बाद भी कांग्रेस सरकार बनाने में नाकाम। यूपी में सोलह मार्च को बीजेपी के सीएम उम्मीदवार का हो सकता है ऐलान, राजनाथ और केशव प्रसाद मौर्य को लेकर अटकलें तेज। अखिलेश के लिए हार पचाना अब भी मुश्किल, होली पर हटा सकता।
Samajwadiयों ने काम किया है, पचपन लाख महिलाओं को पेंशन, लाख लैपटॉप बांटना और जो उत्तर प्रदेश का जो इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर किया, मैं समझता हूँ जनता इससे भी बेहतर चाहती है, शायद इसलिए उन्होंने दूसरी पार्टी को तय किया।
अखिलेश ने कहा, हमें जनता का जनादेश स्वीकार, जनता ने जो फैसला सुनाया उसका स्वागत करते हैं। अखिलेश ने कहा, मुझे उम्मीद है आने वाली सरकार करेगी अच्छा काम। आज कैप्टन अमरिंदर दिल्ली में Rahul Gandhi से करेंगे मुलाकात, Punjab में कैबिनेट को लेकर होगी चर्चा। सिद्धू को Punjab के डिप्टी सीएम बनाए जाने को लेकर सस्पेंस, आज राहुल के साथ मीटिंग में हो सकता है फैसला। ओडिशा में कांग्रेस के खराब प्रदर्शन पर बीके हरिप्रसाद ने दिया इस्तीफा, कांग्रेस ने इस्तीफे की पुष्टि की। आज केजरीवाल करेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस, गोवा और Punjab में पार्टी के प्रदर्शन को लेकर होंगे सवाल जवाब। गुरदासपुर में अकाली दल के बुजुर्ग नेता की गोली मारकर हत्या, कांग्रेसी नेता पर लगा हत्या का आरोप। पुंछ में पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग का भारत ने दिया मुंहतोड़ जवाब, जवाबी फायरिंग से सहमा पाकिस्तान। बीएसपी की जवाबी कार्रवाई में पाक सीमा में स्थित चतरा और बाग में खलबली, पांच लोग घायल। चौबीस घंटे में पाकिस्तान की तरफ से दो बार सीज फायर का उल्लंघन, पाक रेंजर्स ने सीमा से सटे गांव में दागे मोर्टार। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में पूर्व सरपंच की गोली मारकर हत्या, अज्ञात हमलावरों ने मारी गोली। जिनेवा में बलूचिस्तान की आजादी की उठी मांग, बलूच नेताओं के पाकिस्तान के खिलाफ जमकर नारेबाजी।
बाजार पर दिखा चुनावी नतीजों का असर। सेंसेक्स करीब चार सौ चौहत्तर अंकों के उछाल के साथ उनतीस हजार चार सौ उन्नीस पर खुला। निफ्टी भी बढ़त के साथ नौ हजार सतहत्तर के पार। पाकिस्तान की फिर खुली पोल, बैन आतंकी संगठन जमात उद दावा ने जारी की अपनी इंग्लिश मैगजीन। आज जाकिर नाइक के सरेंडर की मोहलत का आखिरी दिन, पेश न होने पर एन आई ए जाकिर के खिलाफ करेगी आतंकी गतिविधियों में लिप्त होने का केस। रोहित वेमुला की मां और भाई निकालेंगे दलित स्वाभिमान रथ यात्रा। चौदह अप्रैल को अंबेडकर जयंती के दिन रथ यात्रा खत्म करने की तैयारी। उबर और ओला के ड्राइवर कंपनी के खिलाफ Mumbai के आजाद मैदान पर करेंगे प्रदर्शन। इक्कीस मार्च को हड़ताल पर जाने की तैयारी। दिल्ली में जेएनयू के छात्र की खुदकुशी से हड़कंप, दोस्त के घर पंखे से लटक कर दी जान। एमफिल का छात्र रजनी कृष्ण तमिलनाडु के सेलम का रहने वाला, डिप्रेशन को बताया जा रहा है आत्महत्या की वजह। Mumbai के धारावी में एक युवक की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या, मृतक की अब तक पहचान नहीं। जोधपुर में सेल्फी के चक्कर में मेजर की गई जान, होटल में पार्टी के बाद सेल्फी लेते समय पैर फिसलने से हुआ हादसा। बेंगलोर में एक बार फिर पूर्वोत्तर के युवक पर हमला, मकान मालिक पर बेरहमी से पीटने का आरोप। टाकिया ने लिप सर्जरी का मजाक उड़ाने वालों को दिया जवाब, नए लुक के साथ कराया फोटोशूट, शेयर किया वीडियो। आयशा ने होठों की सर्जरी कराई थी, सर्जरी की तस्वीरों का सोशल मीडिया पर उड़ाया गया था मजाक। पूर्व दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी हर्षल गिब्स का चौंकाने वाला खुलासा, कहा वर्ल्ड रिकॉर्ड लक्ष्य का पीछा करने वाली पारी नशे में खेली थी। अपनी ऑटोबायोग्राफी टू the point में गिब्स ने कबूली नशे वाली बात। मैच में गिब्स ने खेली थी एक सौ पचहत्तर रन की पारी। दो हज़ार छह में साउथ अफ्रीका को ऑस्ट्रेलिया ने दिया था चार सौ चौंतीस रन का लक्ष्य। अफ्रीकी टीम ने मैच जीतकर बनाया था वर्ल्ड रिकॉर्ड। बांग्लादेश के बल्लेबाज सौम्य सरकार ने बोल्ड होने पर की डी आर एस की अपील। क्रिकेट में पहली बार क्लीन बोल्ड के लिए मांगा गया डी आर एस, सोशल मीडिया में उड़ा मजाक। तीसरा टेस्ट खेलने रांची पहुंची ऑस्ट्रेलिया की टीम, सोलह मार्च से शुरू होगा तीसरा टेस्ट। अमेरिका के बॉस्टन में बर्फ की मार, जनजीवन अस्त व्यस्त। अफगानिस्तान के काबुल में बस में ब्लास्ट, एक की मौत, आठ घायल। पेरू में खराब मौसम में पहाड़ पर जा रही बस खाई में गिरी, अठारह लोगों की मौत। बुक मार्कर पैडी का अनोखा प्रमोशन, लंदन की सड़कों पर साथ दिखे ट्रंप और पुतिन के हमशक्ल। चिली में जंगल में लगी भीषण आग, धुआं धुआं हुआ इलाका।